तो दोस्तों ये रहा हमारे पास realme c35 mobile, जैसा कि दोस्तों आप देख पा रहे हो। और आप टेंशन मत लेना दोस्तों, इसमें जो है मैंने एप्पल का स्टिकर चिपका दिया है, क्योंकि दोस्तों ये जो है एप्पल की तरह ही मोबाइल एकदम सेम दिखता है। तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि इस मोबाइल में फ़ोटो और वीडियो को हाइड कैसे किया जाता है। तो कंप्लीट ए टू जेड जानकारी आपको इस वीडियो से मिल जाएगी। किसी भी थर्ड एप्लीकेशन को आपको डाउनलोड करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आपके मोबाइल में ही ऐसा फीचर दिया गया है जिसको आप इस्तेमाल करके इस मोबाइल में फ़ोटो और वीडियो को हाइड कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ। तो दोस्तों आपके मोबाइल में यहाँ पर फाइल्स नाम से दोस्तों एक ऐप ऑलरेडी पहले से ही इंस्टॉल मिल जाती है। तो इस ऐप को आपको ओपन कर लेना है। ओपन होने के बाद दोस्तों इस तरह का इंटरफेस शो होगा आप लोगों के सामने। अब यहाँ पर आपको करना क्या है, यहाँ पर सेफ फोल्डर का दोस्तों ऑप्शन एक देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों इस ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको पिन या पैटर्न बनाना होगा। तो सिंपली जो भी आप रखना चाहते हो उस पर आप क्लिक कर दीजिए। तो मैं पिन पर क्लिक कर देता हूँ। अब यहाँ से मैं चार डिजिट का एक पिन सेट कर लेता हूँ। उसके बाद नेक्स्ट कर दिया। उसके बाद दोबारा से री एंटर वही कर दिया। री एंटर करने के बाद यहाँ पर नेक्स्ट का ऑप्शन आ रहा है। नेक्स्ट के ऑप्शन पे आपको क्लिक करके गोट इट पर आपको क्लिक कर देना है। बस दोस्तों ये सेव फोल्डर की सेटिंग हो चुकी है। अब आपको बैक आ जाना है। बैक आ जाने के बाद दोस्तों अब आपको अगर इमेज हाइड करना है यानी photo hide करना है तो दोस्तों यहाँ पर इमेज के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर जितनी भी फ़ोटो आपके मोबाइल में होंगी टोटल यहाँ पर आ जाएंगी। तो दोस्तों जिस फोटो को आपको हाइड करना है उस पर आप क्लिक कर दीजिए। उस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर थ्री डॉट दिखेंगे। थ्री डॉट पे क्लिक करके अब यहाँ पर दोस्तों मूव टू सेफ फोल्डर का ऑप्शन आएगा, इस पर आपको क्लिक करके और जो आपने दोस्तों पासवर्ड बनाया था वो डाल दीजिए, नेक्स्ट कर दीजिए। तो दोस्तों ये जो है फ़ोटो सक्सेसफुली इस मोबाइल में हाइड हो चुके हैं। तो दोस्तों ये तो रही बात कि फ़ोटो कैसे हाइड किया जाएगा। अब मैं आपको बता दूँ, अगर आपको अब वीडियो हाइड करने का मन है तो कैसे आप करेंगे। बैक आ जाएंगे। बैक आ जाने के बाद यहाँ पर वीडियो का भी सेक्शन एक मिल जाता है, तो इस पर आप क्लिक कर दीजिए। इस पर क्लिक करने के बाद जितनी भी वीडियो आपके मोबाइल में पड़े हैं टोटल यहाँ पर आ जाएंगे। तो दोस्तों जिस वीडियो को आपको हाइड करना है उस पर आप क्लिक कर दीजिए। थ्री डॉट पे क्लिक करिए, मूव टू सेफ फोल्डर का ऑप्शन आएगा, इस पर क्लिक करके वही आपको पासवर्ड डाल के नेक्स्ट कर देना है। तो दोस्तों ये जो है फोटो भी सक्सेसफुली हाइड हो चुकी हैं। तो इसी प्रकार से अगर आपको ऑडियो हाइड करना है तो ऑडियो पे क्लिक करके हाइड कर सकते हैं। डॉक्यूमेंट हाइड करना है तो इस पर क्लिक कर सकते हैं। अगर आपको ऐप हाइड करना है तो इस पर आप क्लिक करके ऐप को भी हाइड कर सकते हैं। तो दोस्तों ये तो रही बात फ़ोटो और वीडियो हाइड करने की। अगर आप लोगों का मन हुआ दोबारा से देखने का तो देखेंगे कैसे, सेम प्रोसेस अपनाना है, वही एप्लीकेशन ओपन करना है। उसके बाद सेव फोल्डर पे आप चले जाइए, उसके बाद वही पासवर्ड आप डाल के नेक्स्ट कर दीजिए। जितने भी आपने फ़ोटो और वीडियो हाइड करे हैं टोटल यहाँ पर आ जाएंगे। तो यहाँ से दोस्तों आप जो है देख सकते हो। अगर इनको आप दोबारा से गैलरी में भेजना चाहते हो तो इन पर लॉन्ग प्रेस करके आप टिक लगा दीजिए। उसके बाद थ्री डॉट पर क्लिक करके यहाँ पर move out of save folder का ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर क्लिक कर दीजिए। तो दोस्तों ये जो है फ़ोटो और वीडियो सक्सेसफुली गैलरी में दोबारा से जा चुके हैं। तो इस प्रकार से आप इस मोबाइल में फ़ोटो और वीडियो को हाइड कर सकते।